Hello everyone, welcome back to my channel. So today we are going to discuss about values at workplace and interrelation of values and skill. So let's start with values at workplace. So values at workplace का मतलब क्या है, उससे पहले आपको क्लियर होना चाहिए कि values क्या होती हैं। तो values क्या हैं, वो एलिमेंट है, वो principles हैं जो गाइड करती हैं एक पर्सन के बिहेवियर को, जो इन्फ्लुएंस करती हैं एक बिहेवियर को। फॉर एग्जांपल, अगर आपकी values हैं कि आप ट्रुथ पे फोकस करते हो, अगर आप काइंडनेस पे फोकस करते हो, तो अगर आप दूसरों की हेल्प करना चाहते हो, आप हमेशा सच का साथ दोगे, तो वो आपके बिहेवियर को इन्फ्लुएंस करेगा ही ना, उसी के अकॉर्डिंग आप बिहेव करोगे और वही आपके बिहेवियर में रिफ्लेक्ट होगा। तो वो क्या है, आपकी values. और हर एक पर्सन की value सिस्टम होता है। value एट workplace क्या हुआ कि ये एक ऑर्गेनाइजेशन में जहाँ पे हम काम कर रहे हैं वहाँ पे कौन से principles को हमें फॉलो करना है, वहाँ पे किन चीज़ों को फॉलो करना है जहाँ पे जो हमारे बिहेवियर को इम्पेक्ट करेगा, that is values at work place. कि ऑर्गेनाइजेशन के अंदर किस प्रिंसिपल को, किस नॉर्म को हमें फॉलो करना है सो that हम अच्छे से बिहेव कर सकें, that are the values at work place. और जो values एट workplace है वो कौन, वो खुद ऑर्गेनाइजेशन डिटरमाइन करती है कि एक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर जहाँ पे आप काम कर रहे हो वहाँ पे कौन से principles को या कौन से बिलीफ को आपको फॉलो करना है सो that ये जो ऑर्गेनाइजेशन है ये सक्सेसफुली रन कर सके, that are values at work place. So values at work place कुछ नहीं है, सिंपल सी बात कि workplace पे आपको कौन सी values को फॉलो करना है are known as values at work place, जो डिटरमाइन करती हैं कि काम करते टाइम आपका कौन सा बिहेवियर एक्सेप्टेबल है और कौन सा बिहेवियर एक्सेप्टेबल नहीं है। So what are the various values of Indian work place, कि इंडियन workplace पे कौन कौन सी values को फॉलो किया जाता है। फर्स्ट इज कोऑपरेशन, कि कोऑपरेशन ऑब्वियसली फॉलो किया जाता है कि सब मिलके काम करें, इकट्ठा मिलके काम करना, क्योंकि ऑर्गेनाइजेशन एक पर्सन से तो बनी नहीं होती, नंबर ऑफ पर्सन होते हैं, तो वो सब मिलके इकट्ठा काम करें ताकि गोल को अचीव किया जा सके, is the first value. Second is group harmony, कि अगर एक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर नंबर ऑफ ग्रुप बनाए हुए हैं, इसमें मान लो पाँच मेंबर हैं, इसमें दस मेंबर्स हैं, इसमें पंद्रह मेंबर हैं, तो इन ग्रुप के अंदर जितने भी मेंबर्स हैं उनकी एक दूसरे के साथ यूनिटी होनी चाहिए, उनके अंदर हार्मनी होनी चाहिए, एकता होनी चाहिए, वो मिल के काम करना चाहें, कन्फ्लिक्ट ना हो उनके अंदर, ये value भी फॉलो की जाती है। देन मोडेस्टी, मोडेस्टी का मतलब क्या है कि आप डाउन टू अर्थ होने चाहिए। मोडेस्टी का मतलब क्या होता है कि अगर आपने बहुत कुछ अचीव भी कर लिया है तो इसका मतलब ये नहीं कि आप सारा दिन यही गाते रहो कि मैंने इस लेवल को अचीव कर लिया, मैंने इतना अच्छा काम कर दिया। आपके अंदर मोडेस्टी होनी चाहिए कि जो भी आपने अचीव किया दैट इज़ गुड, बट फिर भी आपको दूसरों के साथ अच्छे से बिहेव करना है, ऐसा नहीं कि अपनी ही तारीफ आप करते रहो। सो मोडेस्टी होनी चाहिए। Respect for an individual dignity, चाहे वो लोअर लेवल पे वर्क कर रहा हो, चाहे वो हायर लेवल पे वर्क कर रहे हो, चाहे वो मिडल लेवल पे वर्क कर रहे हो, किसी भी लेवल के ऊपर कोई भी वर्क कर रहा है, हर एक पर्सन की खुद की डिग्निटी होती है, खुद की एक पहचान होती है, तो आपको हर एक को रिस्पेक्ट करना चाहिए, उसकी डिग्निटी को रिस्पेक्ट करना चाहिए। That is also a value at work place.
देन पेशेंस, कि आपके अंदर पेशेंस होनी चाहिए, बिकॉज ऐसा नहीं है कि आज आपने एफर्ट्स डाले और आज ही आपको सारा रिटर्न मिल जाएगा, जो भी बेनिफिट आपको मिलना है आज ही मिल जाएगा, ऐसा नहीं होता। चीज़ों को होने में, प्रोसेसिंग में टाइम लगता है, तो आपके अंदर पेशेंस होनी चाहिए किसी भी चीज़ के रिवॉर्ड को पाने की। देन जेनोरसिटी, मतलब कि आप जेनरियस होने चाहिए, आप दूसरों की हेल्प करना चाहो, आपके अंदर काइंडनेस होनी चाहिए ताकि workplace पे अगर आपके जो पीयर्स हैं, जो आपके कलीग्स हैं, उनकी आप हेल्प कर सको और ज़्यादा अच्छे रिलेशंस बिल्डअप कर सको। इनडिफरेंस टू ओनरशिप, कि आपको ओनरशिप पे ज़्यादा फोकस नहीं करना चाहिए। ओनरशिप पे ज़्यादा फोकस यानी कि ज़रूरी नहीं है कि जिसकी ओनरशिप है वही उसकी, वही उस चीज़ को यूटिलाइज़ कर सकता है। फॉर एग्जाम्पल, आपके पास लैपटॉप है और आप अपनी ऑर्गेनाइजेशन में किसी और का लैपटॉप ख़राब हो गया है तो क्या आप उसकी हेल्प नहीं कर सकते? तो इनडिफरेंस टू ओनरशिप यानी कि ओनरशिप के ऊपर बहुत ज़्यादा ओरिएंटेड होना भी फॉलो नहीं किया जाता, उससे इनडिफरेंस होने पे ही ज़्यादा फोकस किया जाता है at Indian work place. Indifference to work ethic, indifference to work ethic का क्या मतलब है कि पहले जो इंडियन पीपल थे वो ऑर्गेनाइजेशनल और इंडस्ट्रियल वर्क से यूज टू नहीं थे, क्योंकि ज़्यादातर जो लोग थे वो एग्रीकल्चर या जो आर्टिस्टिक वर्क है वो करते थे। बट जैसे इंडस्ट्री इस्टेब्लिश होने लग गई तो उनके अंदर वर्क ethics को डेवलप करना कि वर्क ओरिएंटेड आप बनो, आपके अंदर वर्क के लिए उसके लिए डेडिकेशन होना, दैट इज़ ऑल्सो इंपॉर्टेंट, और ये values भी फॉलो की जाती हैं। Then moderation in speech, moderation in speech का मतलब क्या है? बात करना किसी के भी साथ, बिकॉज जस्ट बिकॉज कि आपको उसके साथ कम्युनिकेट करना है कि भाई मैं यहाँ बैठा हूँ, वो भी यहाँ बैठा है, तो हम चुपचाप तो नहीं बैठ सकते, तो कुछ देर हम बात कर लेते हैं ताकि ऐसा तो रहे कि मेरे अंदर इतनी ईगो नहीं है। इस सेक पे बात करने के बजाय आप बात ना ही करो, बिकॉज बात करने की बजाय आपके अंदर एक एबिलिटी होनी चाहिए कि चाहे आप बात कर रहे हो या नहीं कर रही, बट सामने वाले के फीलिंग को, इमोशन को आप समझो। तो talking for the sake of talking discourage की जाती है इंडियन workplace पे। फोकस किस पे किया जाता है कि आप सामने वाले के फीलिंग को समझो, उनके इमोशंस को समझो। एंड मॉडरेशन इन स्पीच का मतलब क्या है कि बहुत ज़्यादा ना बोलना, आप सोच समझ के बोलो, देख कर बोलो। Then careful listening, careful listening employee को भी करनी चाहिए और मैनेजर को भी करनी चाहिए। अगर मैनेजर आके एम्प्लॉय को कोई नई पॉलिसी बता रहा है तो वो उसे बहुत अच्छे से सुने, बहुत ध्यान से सुने, और अगर एम्प्लॉय कोई प्रॉब्लम है, कोई इशू है तो मैनेजर उसे बहुत ध्यान से सुने। दोनों के अंदर लिसनिंग skills अच्छी होनी चाहिए। देन केयरफुल ऑब्जर्वेशन, कि जो भी चीज़ें हो रही हैं आपके आसपास उसे आप अच्छे से ऑब्जर्व करो ताकि उसे आप सीख सको और न्यू लर्निंग लेके और बेटर बिहेवियर कर सको। आपके अंदर डेडिकेशन होना चाहिए कि आपके अंदर वो डिवोशन है, वो डिटर्मिनेशन है अपनी ऑर्गेनाइजेशन के लिए वर्क करने के लिए, अच्छा परफॉर्म करने के लिए, सो दैट ऑर्गेनाइजेशन की परफॉर्मेंस इंप्रूव हो सके। That is also a value. Integrity आपके अंदर होनी चाहिए कि आप गलत चीज़ों में नहीं जाओगे, गलत पाथ पे वर्क नहीं करोगे। And you are accountability. Accountability का मतलब क्या है, आप समझते हो कि जिस चीज़ की रिस्पॉन्सिबिलिटी आपने ली थी उसके कॉन्सिक्वेंसेस के लिए आप ही रिस्पॉन्सिबल हो।
अगर ऑर्गेनाइजेशन के अंदर एक प्रोजेक्ट था और आप उसके हेड थे, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी आपके पास थी, तो उस प्रोजेक्ट का जो भी रिजल्ट आएगा उसके लिए रिस्पॉन्सिबल भी कौन होगा, आप ही होगे। तो अपनी अकाउंटेबिलिटी को समझना is also a value at work place. Now what are the value system of Indian manager. अभी तक हमने क्या देखा कि values एट workplace क्या होती हैं और इंडियन workplace पे कौन-कौन सी value फॉलो की जाती हैं। अब हम डिस्कस कर रहे हैं कि इंडियन workplace पे मैनेजर्स यानी कि हायर लेवल पे जो पर्सन होते हैं वो कौन-कौन सी value को फॉलो करते हैं। So first is respect for elder and tradition, कि सबकी रिस्पेक्ट करना, जो भी आपसे बड़े हैं उनकी रिस्पेक्ट करना, अपने कल्चर की, अपने ट्रेडिशन की रिस्पेक्ट करना, ये value इंडियन मैनेजर फॉलो करते हैं। Second is hierarchy and authority, कि किसको रिपोर्ट करना है, किसके पास कितनी पावर है, ये सब कुछ डिटरमाइंड होना, इन values को इंडियन सोसाइटी के अंदर काफ़ी फॉलो किया जाता है कि हर ऑर्गेनाइजेशन के अंदर ये क्लियरली डिटरमाइंड होगा कि कौन किसको रिपोर्ट करेगा, कौन किसका बॉस है, कौन किसका सबॉर्डिनेट है। देन स्पिरिचुअलिटी की value को वो फॉलो करते हैं। स्पिरिचुअलिटी की value का क्या मतलब है कि आपने, हमने अपनी प्रीवियस वीडियो में भी डिस्कस किया था कि स्पिरिचुअलिटी कितनी इंपॉर्टेंट है और वो क्या होती है। सो स्पिरिचुअलिटी जो है वो कहीं ना कहीं रिलीजन से रिलेट करती है, हमारे गॉड से रिलेट करती है, और जो इंडियन मैनेजर्स हैं वो भी स्पिरिचुअलिटी को फॉलो करते हैं कि आप अच्छी कर्मों पे ध्यान दो, आप क्या करो, पर्पसफुल एक्शन करो, मेडिटेशन करो, चीज़ों को सोच समझ के आगे बढ़ो। So that is spirituality is also followed and involve in the value system of Indian managers. और आप ये कह सकते हो कि हर एक इंडिविजुअल एम्प्लॉय, हर एक इंडिविजुअल पर्सन के अंदर स्पिरिचुअलिटी है। देन रिस्क अवर्जन, कि जो इंडियन मैनेजर्स हैं वो रिस्क टेकिंग की बजाय रिस्क अवर्जन की जो value है उसे ज़्यादा फोकस करते हैं कि हम ज़्यादा रिस्क ना लें क्योंकि उसके नेगेटिव कॉन्सिक्वेंसेस फिर हम बियर नहीं कर पाएंगे। सो रिस्क अवर्जन पे ज़्यादा फोकस रहता है। लॉन्ग टर्म ओरिएंटेशन, कि इंडियन मैनेजर्स जो हैं वो शॉर्ट टर्म नहीं देख के चलते कि छोटे टाइम में हमें बेनिफिट हो जाए, कि एक साल में हमें बेनिफिट हो जाए। लॉन्ग टर्म का सोच के चलते हैं कि आज बेशक हम थोड़ी डिफिकल्टीज में हैं, बट अगर इसी काम को हमने ऐसे कंटिन्यू रखा तो लॉन्ग टर्म में हमें बेनिफिट होगा। तो लॉन्ग टर्म की वो सोच के चलते हैं। लॉयल्टी एंड ओबीडियंस को वो value करते हैं कि आपके अंदर लॉयल्टी होनी चाहिए, कमिटमेंट होनी चाहिए अपनी ऑर्गेनाइजेशन के टुवर्ड्स, और जो भी रूल्स हैं, रेगुलेशंस हैं, पॉलिसी हैं, उनकी ओबीडियंस, उनको आपको फॉलो करना है। Now values that Indian manager seeking in their employees. तो सबसे पहले इंडियन workplace पे कौन सी values है हमने वो डिस्कस की। उसके बाद हमने डिस्कस की मैनेजर्स की क्या values हैं। अब हम डिस्कस करेंगे कि एम्प्लॉयज़ की क्या values हैं। मैनेजर के अंडर जो एम्प्लॉयज़ क्या काम करते हैं, मैनेजर कैसी values उनसे एक्सपेक्ट करते हैं, that are the employees value. First is स्ट्रॉन्ग वर्क ethics, कि एम्प्लॉयज़ के अंदर वर्क ethics होने चाहिए, वो काम करना चाहते हैं, उनके अंदर वो डिटर्मिनेशन हो, वो मोटिवेशन हो, वो डेडिकेशन हो। और हर ऑर्गेनाइजेशन ये चाहती है कि वो जिस भी एम्प्लॉयज़ के काम पे रख रही है उनके अंदर एक डेडिकेशन होना चाहिए, स्ट्रॉन्ग वर्क ethics होने चाहिए। Second is dependability and responsibility, कि आप अपनी डिपेंडेबिलिटी को समझो, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को समझो कि अगर आप एक ऑर्गेनाइजेशन के एम्प्लॉय हो तो आपकी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है, कौन से रोल आपको फुलफिल करने हैं, आप किस वजह से ऑर्गेनाइजेशन पे डिपेंडेंट हो, उस चीज़ को समझो और उसके अकॉर्डिंग वर्क करो। Then possessing a positive attitude, कि एम्प्लॉय का हमेशा पॉजिटिव एटीट्यूड होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि उसको नया काम दे दो तो वो काम करने के लिए हैप्पी नहीं है, वो अगर उसको कोई फ्लेक्सिबिलिटी के लिए कुछ चेंजेस कर देते हैं तो वो हैप्पी नहीं है। हर एक चीज़ के लिए एम्प्लॉय का पॉजिटिव एटीट्यूड होना चाहिए। तो ये भी मैनेजर्स चाहते हैं कि ये values अपने एम्प्लॉयज़ में हों। देन अडेप्टेबिलिटी उनके अंदर होनी चाहिए कि अगर हम कोई चेंजेस कर रहे हैं तो वो उन्हें ईजिली अडप्ट कर दें, उनको रेसिस्ट ना करें कि नहीं हम नहीं करेंगे, हम स्ट्राइक पे चले जाएँगे, ऐसा नहीं होना चाहिए। ऑनेस्टी एंड इंटीग्रिटी उनके अंदर होनी चाहिए कि वो सही पाथ पे चलें, सच्चाई को बोले, मीन्स ट्रुथ को ज़्यादा फोकस करें, ये नहीं कि वो फ्रॉड कर रहे हैं ऑर्गेनाइजेशन के साथ, कोई भी मिस प्रैक्टिसेस नहीं होनी चाहिए। देन सेल्फ मोटिवेटेड, कि हमारे एम्प्लॉयज़ को हम तो मोटिवेट करें बट उनके अंदर सेल्फ मोटिवेशन भी होनी चाहिए कि वो खुद ही मोटिवेटेड हों अच्छे काम को करने के लिए। Motivated to grow and learn, हम ऐसे एम्प्लॉयज़ चाहते हैं जो हमेशा कुछ ना कुछ नया सीखना चाहते हैं, हमेशा ग्रो होना चाहते हैं, ताकि वो नई नई अपॉर्चुनिटी को आइडेंटिफाई कर सकें और, और बेटर परफॉर्म कर सकें। स्ट्रॉन्ग सेल्फ कॉन्फिडेंस, कि हमारे एम्प्लॉयज़ के अंदर सेल्फ कॉन्फिडेंस होना चाहिए कि वो हर एक चीज़ को कर सकते हैं। लॉयल्टी उनके अंदर होनी चाहिए, ऑर्गेनाइजेशन के टुवर्ड्स वो कमिटेड होने चाहिए। ऐसा नहीं है कि हमारी ऑर्गेनाइजेशन की सारी इन्फॉर्मेशन वो किसी और को दे रहे हैं। और प्रोफेशनलिज्म होना चाहिए, फॉर्मल वे से ऑर्गेनाइजेशन में काम करते हों। Now inter relation of values and skill, कि values और स्किल किस तरीके से आपस में इंटर रिलेट करते हैं। तो फर्स्ट इज कि value क्या होती है, गाइडिंग बिहेवियर। skills क्या है, जो भी प्रोफिशिएंसी आपके पास है, तो उनके बीच में क्या क्या रिलेशन है। पहला है ये आएगा स्किल। तो values और स्किल का मतलब क्या है, they are complementary in nature. Complementary का मतलब क्या होता है, एक है तो दूसरा अपने आप ही होगा। value है तो स्किल भी होनी चाहिए, skills हैं तो values भी होंगी। तो ये हमारा क्या होता है, कॉम्प्लीमेंट्री नेचर, यानी कि हैंड टू हैंड बढ़ते हैं। ऐसा नहीं है कि values स्किल के बिना नहीं हो सकती और स्किल values के बिना नहीं हो सकती, दोनों एक दूसरे के लिए ज़रूरी हैं और दोनों एक दूसरे के लिए कॉम्प्लीमेंट्री हैं। तो वो कैसे हैं, क्योंकि value हमें क्या डिटरमाइन करती है कि जो भी आपका ऑब्जेक्टिव है उसको अचीव करने के लिए आपको कौन सा राइट पाथ फॉलो करना है, राइट पाथ जो आपको फॉलो करना है वो कौन बताती है हमें, values. और जो skills हैं वो क्या है, इस राइट पाथ पे चलने के लिए जो skills, जो एबिलिटीज़ आपको चाहिए वो क्या है? Skills. तो एक ऑब्जेक्टिव तक पहुँचने के लिए आपके पास राइट पाथ भी होना चाहिए, एक रास्ता भी होना चाहिए और उस रास्ते पे चलने के लिए आपके पास skills और एबिलिटीज़ भी होनी चाहिए। तो इसका मतलब value और स्किल आपस में साथ साथ चलती हैं, दोनों कॉम्प्लीमेंट्री हैं। और ये क्या होते हैं? value डोमेन होता है और स्किल डोमेन। value डोमेन हमें एक पाथ बताती है जो क्या है, राइट वे, मीन्स सही तरीके से हम आगे बढ़ सकें, वो राइट पाथ हमें बता रही है। और स्किल डोमेन उन एबिलिटीज़ को हाईलाइट करता है जो इस राइट पाथ पे चलने के लिए हमें चाहिए, सो that हम अपने अल्टीमेट गोल को अचीव कर सकें। तो पहला क्या है कि values and skills are complementary in nature, दोनों एक दूसरे के लिए ज़रूरी हैं और दोनों एक ऑर्गेनाइजेशन में ऑब्जेक्टिव को अचीव करने के लिए रिक्वायर्ड हैं। सेकेंड इज मोटिवेटर। मोटिवेटर का मतलब क्या है? Values are motivator for skills, कि value आपको मोटिवेट करती हैं skills को गेन करने के लिए। अगर आपकी value है कि आप दूसरों की हेल्प करो तो आपकी values आपको मोटिवेट करेंगी कि आपके अंदर ऐसी skills होनी चाहिए कि आप दूसरों की हेल्प कर सको। तो values क्या है? मोटिवेटर हैं, एक ऐसा फैक्टर है जो आपको इन्फ्लुएंस करती हैं, इंसिस्ट करती हैं कि आप नए नए skills को गेन करो। Second is decision making. Decision making का मतलब क्या है? आपकी क्या values हैं उसी के बेस पे आप डिसाइड करते हो कि आपको कौन कौन सी skills चाहिए। जैसे skills कैसे हो सकती हैं? लीडरशिप skills हो सकती है, कम्युनिकेशन skills हो सकती हैं, these are the various kind of skills, listening skills हो सकती हैं। तो आपको कौन सी skills चाहिए, कौन सी skills नहीं चाहिए, वो आप कैसे डिसाइड करते हो? On the basis of values. Because value ही क्या है, एक ऐसा फैक्टर है जो इन्फ्लुएंस करता है आपके डिसीजन को कि आपको कौन सी skills चाहिए और कौन सी नहीं। जैसी आपकी values होंगी ना, आप वैसी ही skills को गेन करने की कोशिश करते हो। अगर आपकी values में लीडरशिप नहीं है कि आप लीड नहीं करना चाहते लोगों को, उनके साथ मिलके कर, चलना चाहते हो बट लीड नहीं करना चाहते, तो आप लीडरशिप skills को नहीं लोगे। तो इसका मतलब क्या है, जैसी आपकी values होंगी उसी के बेस पे आप डिसाइड करोगे कि आपको कौन सी skills चाहिए। देन बिहेवियर, कि value और स्किल मिलके आपके बिहेवियर को इन्फ्लुएंस करते हैं। जैसी आपकी values हैं कि आप किस चीज़ को सही मानते हो, किस चीज़ को गलत मानते हो, कौन सी skills यानी कि कौन कौन सी एबिलिटीज़ आपके पास हैं, उसी के बेस पे आपका कंप्लीट बिहेवियर डिटरमाइन होता है, इन्हीं के अकॉर्डिंग आप बिहेव करते हो। तो values और skills मिलके हमारे बिहेवियर को बनाती हैं। प्रोफेशनल सक्सेस, कि अगर आप चाहते हो कि आपकी ऑर्गेनाइजेशन सक्सेसफुल हो तो आपके पास values भी होनी चाहिए और skills भी होनी चाहिए, दोनों मिलके क्या करती हैं, प्रोफेशनल सक्सेस में कंट्रीब्यूट करती हैं। And effective collaboration. Effective collaboration का मतलब अगर आप किसी के साथ मिलके वर्क करना चाहते हो, मान लो टाटा एक कंपनी है और महिंद्रा एक कंपनी है, अगर दोनों मिलके काम करना चाहती हैं तो उसके लिए दोनों रिक्वायर्ड हैं, उनकी values और उनके अंदर skills दोनों होंगी तभी जाके वो क्या कर सकते हैं, इफेक्टिव कोलैबोरेशन कर सकते हैं। So this is how value and skills are related to each other.
Now what are the importance of values at workplace, कि अगर आप workplace पे value फॉलो करते हो, आपके मैनेजर्स values को फॉलो कर रहे हैं, आपके एम्प्लॉयज़ value को फॉलो कर रहे हैं और ओवरऑल workplace values को फॉलो कर रहा है, तो उसकी क्या क्या एडवांटेजेस होंगी। फर्स्ट कि ये एक तरीके से फोरमोस्ट है जो आपकी कंपनी को बनाती है, आपकी कंपनी बनती ही आपकी values से है, तो ये फाउंडेशन है आपकी कंपनी की। Second, promote positivity among employees, कि अगर आप अच्छी अच्छी values को फॉलो करोगे तो ऑब्वियसली आपका पॉजिटिव एटीट्यूड रहेगा और एम्प्लॉयज़ के अंदर पॉजिटिविटी को प्रमोट कर सकते हो। Value set the tone of company culture, कि values के बेस पे ही हमारी कंपनी का कल्चर बनता है। कल्चर क्या होता है, हमारी कंपनी का कैसा कल्चर है, उसका मतलब क्या होता है कि कंपनी के अंदर हम कौन से नॉर्म्स को फॉलो कर रहे हैं, कंपनी के क्या रूल्स हैं, ये सब कैसे डिटरमाइन होते हैं, हमारी value से ही तो डिटरमाइन होंगे। तो value की हेल्प से हम कंपनी के कल्चर को बना सकते हैं। ये हमारी फंडामेंटल रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ये एक प्राइमरी फंक्शन है एक ऑर्गेनाइजेशन का। And reduce chaos within the organisation, कि कोई भी एरर है, मेसीनेस है, कि सब कुछ बिखरा हुआ है, उन सारी चीज़ों को ये रिड्यूस कर देता है, क्योंकि आप बहुत अच्छे से डिफाइन कर देते हो, प्रिंसिपल बता देते हो कि किन चीज़ों को फॉलो करना है और कैसे वर्क करना है। So these are the various importance. I hope you are clear with this topic. If you have any doubt please mention in comment section. Thank you, keep supporting.